सर्दियों में शरीर में कई तरह के बदलाओ आते हैं एक तरफ जहां फ्लू और सीजनल बीमारियों का खत्रा बढ़ जाता है तो दिल की बीमारिया भी काफी जादा बढ़ जाती हैं आकडों के मताबिक ठंड में हार्ट अटैक के मामले तेजी से बढ़ते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि सर्दि के मौसम में हार्ट अटैक का खत्रा क्यों बढ़ जाता है दरसल ठंड के मौसम में नसे सिकुड कर सब्थ होने लगती हैं इन्हें नौलमन करने के लिए स्चरीर में बलड फ्लोप बढ़ने लगता है जो बलड प्रेशर को बढ़ा देता है इससे दिल पर दवाव पढ़ता है और हार्ट अटैक का कारण बनता है चलिए अब हम आपको बताते हैं कि सर्दियों में हार्ट अटैक बढ़ने का कारण क्या है एक रिसर्च में पाया गया है कि हार्ट के मरीजों को ठन में हार्ट अटैक का खत्रा 31 प्रतीशत तक जादा बढ़ जाता है रात में सोने पर शरीर का बलड प्रेशर और शुगर लेवल कम होता है जिसे तुबव शरीर का और्टनॉमिक नर्बर्स सिस्टम नॉर्मल करने में लगा रहता है इस मौसा में इस काम को करने में दिल को नॉर्मल से ज़ादा मेनद करने पड़ती है जिसे हार्ट अटैक का खत्रा बढ़ जाता है वहीं सर्दी के heart attack के कुछ अन्यकारण भी हैं जैसे की नमक कम खाएं हर्ट को healthy रखने के लिए blood pressure को control में रखना चाहिए सर्दियों में जितना हो सके कम नमक खाना चाहिए दरशल सरीर में नमक पानी को रोकने का काम करता है हर्ट को इसे लिक्विट को पम करने में अधिक महनत करनी पड़ती है जिससे हर्ट एटाइक का जोखिम बढ़ता है पानी लिमिट में पीए ठंड के मौसम में लोग कम पानी पीते हैं जो हर्ट के लिए फायदेमन माना जाता है एक्सपर्ट के अनुसार इस मौसम में ज़्यादा पानी पीने से हर्ट को ज़्यादा लिक्विट पम करना पड़ता है जिसे दिल को ज़्यादा महनत करनी पड़ती है और हर्ट एटाइक का रिस्क बढ़ जाता है सुबर जल्दी वाक पर न जाए सर्दियों में हर्ट के पेसिंट को सुबर बहुत जल्दी नहीं उठना चाहिए जल्दी उठने से नसे सिकुडी रहती है ऐसे में तुरंत एक्सरसाइज या वाक करने में परिशानी हो सकती है इसलिए हल्की धूप होने के बाद ही बाहर निकले और हल्के एक्सरसाइज ही करें शरीर को कप्ड़े से कवर करें ओईली चीजें ना खाए सर्दी के मौसम में लोग तला भुना जादा खाते हैं इससे बैट कलेस्ट्रोल की मात्रा भी बढ़ने लगती है जिससे हर्ट अटैक का रिस्क कई गुना बढ़ जाता है इसलिए ठंड में पराठे और ओयली चीजों का सेवन करने से बचना चाहिए तो देखा आपने कैसे लोगों में आज कल हर्ट अटैक की मामले जादा बढ़ रहे हैं और उसका कारण भी आज आपने जाना तो हम आपसे अपील करेंगे कि आप अपने दिल का ख्याल रखें और ज्यादा से ज्यादा अपने आपको सेहत मन रखें